हेलो दोस्तों, welcome to my channel. मैं आपके लिए आज लाई हूँ बहुत ही टेस्टी, बहुत ही डिलीशियस एक मिठाई, और ये हम सेब से बनाने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, सेब से ही हम बनाएंगे। तो देखिए दोस्तों, अक्सर हमारे घर में सेब रखा हुआ रहता है, पड़ा पड़ा वो उसकी स्किन थोड़ी थोड़ी दब जाती है, वो ख़राब होने लगता है। ऊपर से, अंदर से तो बहुत ही अच्छा रहता है, लेकिन ऊपर से उसकी स्किन थोड़ी ख़राब हो जाती है। तो उसकी स्किन निकाल लें और इस तरह से क्यूब में काट लें दोस्तों, जैसे मैंने काटा है। तो उसे हम छोटे वाले ग्रेटर से अभी हम इसे ग्रेट करेंगे। अभी मैं इसे ग्रेट बिल्कुल भी नहीं करूँगी क्योंकि इसका कलर बहुत जल्द चेंज होने लगता है, तो अभी मैं इसको ग्रेट नहीं करने वाली हूँ। अभी इसके पहले हम कुछ और प्रोसेस कर लेते हैं। तो देखिए, ये मैंने लिया है एक कटोरी बेसन। बेसन हम बहुत ही थोड़ा सा इस्तेमाल करेंगे दोस्तों। तो ये है मेरा बेसन, एक कटोरी है, और सेब की क्वांटिटी जितनी हो उस हिसाब से आप बेसन रख सकते हैं। बेसन बहुत ज़्यादा नहीं रखना है, बस थोड़ा सा ही लेना है। और ये मैंने लिया दो चम्मच सूजी। सूजी सिर्फ हमें बेसन को दानेदार बनाने के लिए, इस मिठाई को बनाने के लिए हमने यूज़ किया है। तो देखिए, मैंने कढ़ाई रख दी थी और कढ़ाई में मैं अब डाल रही हूँ एक चम्मच घी। घी भी हम बेसन के हिसाब से ही डालेंगे। अगर हमारा बेसन ड्राई होने लगेगा तो हम इसमें और घी ऐड कर सकते हैं, और मैं इसमें आगे और भी घी अगर मुझे ज़रूरत पड़ेगी तो मैं डालूँगी दोस्तों। तो देखिए, घी हमारा बिल्कुल गर्म हो गया है, बहुत ज़्यादा, एकदम बहुत ज़्यादा इसको हीट नहीं करना है। और इस पूरे प्रोसेस में हमें गैस के फ्लेम को जो है बिल्कुल ही लो रखना है, बिल्कुल लो रखना है दोस्तों। तो देखिए, मेरा घी जब गर्म हो गया तो अब मैं गैस को बिल्कुल लो कर दे रही हूँ, और अब हमारा ये पूरा प्रोसेस पूरे लो पर ही चलेगा गैस पे। तो अब मैंने इसमें जो है बेसन डाल दिया है। बेसन हम अच्छे से भुनेंगे, लगभग इसे हमें बीस मिनट तक अच्छे से भूनना है, जब तक हमारा बेसन घी नहीं छोड़ने लगता है। और इस स्टेज पर देखिए, मैंने इसमें सूजी भी डाल दी है, और सूजी डालने की वजह से मेरा थोड़ा सा ड्राई हो गया था ये मिक्सचर, तो मैं इसमें एक चम्मच और घी डाल रही हूँ। तो अगर मिक्सचर थोड़ा सा जो है गाढ़ा हो जाए, थोड़ा सा ज़्यादा ड्राई हो जाए, तो आप उसमें एक चम्मच घी और ऐड कर सकते हैं। ज़्यादा हमें घी इसमें नहीं ऐड करना है, बहुत ज़्यादा घी हमें नहीं ऐड लगती है इसको इसमें डालने में। सिर्फ हमें थोड़ा सा ही घी और बहुत ही कम चीज़ों से हम ये मिठाई बनाएंगे दोस्तों। और यकीन मानिए, बहुत ही अच्छी ये मिठाई बनकर तैयार होती है, बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही हेल्दी होती है। तो अब इस स्टेज पर देखिए, मेरा घी छोड़ने लगा था बेसन, तो मैंने जो है ग्रेट कर लिया था उसको, सेब को। तो मैं अब सेब को भी डाल दे रही हूँ। और इसमें मैंने ली है थोड़ी सी चीनी। चीनी भी आप अपने हिसाब से डाल लीजिएगा, जिस तरह का आपका सेब पका हुआ होगा। सेब क्योंकि भी मीठा होता है, तो मुझे ज़्यादा मीठा ज़्यादा नहीं मुझे पसंद, तो मैंने थोड़ा कम ही चीनी डाली है। जितनी भी ज़्यादा आपको मिठाई मीठी पसंद हो तो आप मीठा डाल सकते हैं। तो देखिए, अब स्टेज पर मैं डाल रही हूँ गरी का जो है बुरादा।
ये मेरा कोकोनट है और इसे मैंने ग्रेट कर लिया था लंबा लंबा और इस तरह से इसमें डालेंगे तो इसका टेक्सचर बहुत ही अच्छा आता है, बहुत ही अच्छी ये बनकर तैयार होती है दोस्तों। तो देखिए अब ये बाइंड होने लगा है, बीस मिनट हो गए लगभग मुझे। तो ये देखिए मैंने इसे एक केक टिन में निकाल लिया था इस मिक्सचर को और इसे मैं अच्छे से थपथपाऊंगी हाथों की सहायता से या फिर चम्मच से आप इसे जो है इस तरह से प्लेन कर सकते हैं चिकना। और उसके ऊपर से भी मैंने थोड़ा सा नारियल का बुरादा डाल लिया है और बहुत ही चिकना ये हो गया दोस्तों। तो इसे मैं दो घंटे के लिए रख दिया था मैंने। तो देखिए अब मेरा दो घंटे के बाद कितना अच्छा ये मिक्सचर जो है बनकर तैयार हुआ है, बहुत ही अच्छा सेट हो गया है। तो दोस्तों मेरा कैमरा थोड़ा सा बंद हो गया था, मैंने आपको दिखा नहीं पाई निकालते हुए, तो उसके लिए मैं सॉरी है मे-, मेरा आपकी तरफ जो है। और देखिए ये जो है अब मैं इसे काट लूँगी। तो दोस्तों आप इसे अपने किसी भी अपने मर्ज़ी के हिसाब से आप जिस भी शेप में करना चाहें आप इसे काट सकती हैं। मैं इसे स्क्वायर में कर रही हूँ, तो ये आपके ऊपर है, आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप उसे किस शेप में काटेंगे। तो देखिए मेरा इस तरह से बहुत ही आसानी से ये कट जाता है, बहुत ही अच्छा ये बनकर तैयार होता है। आप एक बार ज़रूर इसे ट्राई करें। सेब जो है हमारा सड़ कर जो है उस वो जो है ख़राब ना हो, वो फेंकाए नहीं, वो उसका मिस यूज़ ना हो, उसका अच्छे से यूज़ करें दोस्तों। तो देखिए पड़े पड़े ख़राब ना होने दीजिएगा, तो ज़रूर इसे बनाएं। अगर घर में सेब पड़ा हुआ है तो जाएं तुरंत बनाएं और खाएं। और ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिखें दोस्तों कि आपको ये मिठाई कैसी लगी और आपने बनाया, आपको कितनी अच्छी लगी, ज़रूर कमेंट में लिखिएगा दोस्तों। और मेरी आपको रेसिपी कैसी लगी ये भी ज़रूर लिखिएगा दोस्तों। और अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर दीजिएगा। और देखिए ये बहुत ही अच्छी, बहुत ही डिलीशियस ये बनकर और बहुत ही हेल्दी बनकर तैयार हुई है, क्योंकि हमने इसे सेब से बनाया है, ज़्यादा हमने बेसन यूज़ नहीं किया इसमें और ज़्यादा इसमें चीनी भी नहीं डाली है मैंने, बहुत ही कम डाली है। और यकीन मानिए बहुत ही ज़्यादा अच्छी है, बिना मावा बिना जो है दूध के मैंने इसे बनाया है और ये बहुत ही अच्छी बनी है। एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा दोस्तों, ये दानेदार Barfi बनी है और ये बहुत ही अच्छी बनी है। तो ट्राई करें अपने घर में, खुद से अपने हाथों से बनाएं, खिलाएं सबको। और अब मिलते हैं अगले वीडियो में, अपना ख्याल रखिएगा, बाय बाय।